अभी ऐन लिखूं तू सोचे मुझे, फिर शीन लिखूं तेरी नींद उड़े। जब काफ लिखूं तुझे कुछ कुछ हो, मैं इश्क लिखूं तुझे हो जाए। चला एक ऐसी नज्म लिखूं जो लफ्ज लिखूं वो हो जाए। बस अश्क कहूं तो एक आंसू तेरे गोरे गाल को धो जाए। चला एक ऐसी नज्म लिखूं जो लफ्ज कहूं वो हो जाए। बस अश्क कहूं तो एक आंसू तेरे गोरे गाल को धो जाए। मैं आ लिखूं तू आ जाए, मैं आ लिखूं तू आ जाए, मैं बैठ लिखूं तू आ बैठे। मेरे शाने पे सर रखे तू, मैं नींद कहूँ तू सो जाए। मेरे शाने पर सर रखे तू, मैं नींद कहूँ तू सो जाए। मैं कागज पर तेरे होंठ लिखूं, मैं कागज पर तेरे होंठ लिखूं, तेरे होंठ पर मुस्कान आए। मैं नींद कहूँ तू सो जाए। मैं दिल लिखूं तू दिल थामे, मैं दिल लिखूं तू दिल थामे, मैं गुम लिखूं वो खो जाए। तेरे हाथ बनाऊं पेंसिल से, फिर हाथ पे तेरे हाथ रखूं, कुछ उल्टा सीधा फर्ज करूं, कोई सीधा उल्टा हो जाए। तेरे हाथ बनाऊं पेंसिल से, फिर हाथ पे तेरे हाथ रखूं, कुछ उल्टा सीधा फर्ज करूं, कुछ सीधा उल्टा हो जाए। मैं आह लिखूं तू हाय करे, मैं आह लिखूं तू हाय करे। बेचैन लिखूं बेचैन हो तू, मैं आह लिखूं तू हाय करे, बेचैन लिखूं बेचैन हो तू। फिर बेचैन का बेकाटू मुझे चैन जरा सा हो जाए। अभी ऐन लिखूं तू सोचे मुझे, इश्क की बात हो रही है। अभी ऐन लिखूं तू सोचे मुझे, फिर शीन लिखूं तेरी नींद उड़े। अभी ऐन लिखूं तू सोचे मुझे, फिर शीन लिखूं तेरी नींद उड़े। जब काफ लिखूं तुझे कुछ कुछ हो, जब काफ लिखूं तुझे कुछ कुछ हो। मैं इश्क लिखूं तुझे हो जाए, मैं इश्क लिखूं तुझे हो जाए, मैं इश्क लिखूं तुझे हो जाए। अभी ऐन लिखूं तू सोचे मुझे, फिर शीन लिखूं तेरी नींद उड़े। जब काफ लिखूं तुझे कुछ कुछ हो, मैं इश्क लिखूं तुझे हो जाए। चला एक ऐसी नज्म कहूं जो लफ्ज कहूं वो हो जाए। चला एक ऐसी नज्म कहूं जो लफ्ज लिखूं वो हो जाए। अश्क कहूं तो एक आंसू तेरे गोरे गाल को धो जाए। कि ये shayari किसकी है, तो अगर आपको पता है तो प्लीज़ नीचे कमेंट में शायर का नाम ज़रूर लिखिए, उनको टैग ज़रूर कीजिए, because बहुत ही हसीन तखय्युल है इस शायर का, बहुत ही हसीन है और बहुत मासूमाना है और बचपन की खुशबू आती है इससे। 6 7 8 9 10, बस हो गया आपको इश्क, और की चाहिए।